दोस्तों, अगर आप भी आईपीएल 2024 देखने के लिए उत्साहित हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, युवराज, धोनी, रोहित तक को पीछे छोड़ते हुए अब pat Cummins IPL इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए तो पूरी दुनिया में हाहाकार मच गया। यहां तक कि दुनिया भर के बड़े बड़े दिग्गज शोएब अख्तर से लेकर एबी डिविलियर्स, युवराज से लेकर पेंटिंग, यहां तक कि खुद हैदराबाद की मालकिन काव्या मरन ने अब अपने इस फैसले पर जो कहा उनकी बातें सुनकर तो आप भी दंग रह जाएंगे। तो आखिर कैसे pat Cummins की कीमत ने सभी को चौंकाया है, क्या कुछ रहा इन सभी का बयान, सब कुछ तो हम आपको दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि Cummins, रोहित शर्मा और विराट कोहली में कौन सबसे महान खिलाड़ी और कप्तान है, नीचे comment करके जरूर बताएं। दोस्तों, वर्ल्ड कप की भूली बिसरी यादों को भुलाते हुए अब यह कारवां बढ़ चला है इतिहास इंडिया के त्योहार आईपीएल 2024 की ओर, जहां मार्च में आईपीएल का आयोजन किया जाना है तो उसके लिए आज दुबई में ipl auction का आयोजन किया गया। हालांकि यह मेगा नहीं बल्कि केवल एक मिनी ऑक्शन था, लेकिन दुनिया भर के खिलाड़ी इस ऑक्शन में अपनी किस्मत आजमाने के लिए उतरे थे। सभी टीमों के पास भर भर कर रकम बची हुई थी, लेकिन किसी ने नहीं सोचा था कि आज आईपीएल के 16 सालों का इतिहास टूटेगा और कोई खिलाड़ी इतिहास का सबसे महंगा आईपीएल खिलाड़ी बन जाएगा। जी हां दोस्तों, वो कोई और नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया के वर्ल्ड कप विनिंग कप्तान pat Cummins हैं, जिन्होंने भारत को उन्हीं के सरजमी पर हार का विश्व चैंपियन का अपना खिताब अपने देश को दिलाया था। 2 करोड़ का बेस प्राइस रखने वाले pat Cummins के लिए टीमों के बीच होड़ लग गई थी। सबसे पहले उन पर चेन्नई ने बोली लगाई थी। शुरुआत में तो चेन्नई और मुंबई के बीच तगड़ी जंग हुई। चेन्नई सुपर किंग ने उनका रेट 7 करोड़ 60 लाख तक पहुंचा दिया था। हालांकि फिर मुंबई ने अपना नाम वापस लिया तो हैदराबाद और चेन्नई इस जंग में कूद पड़ी और उनका ये रेट बढ़ते बढ़ते 10 करोड़ तो फिर 15 करोड़ पार कर गया। अंत में दोनों टीमें हैदराबाद और बेंगलोर ने मिलकर pat Cummins का प्राइस 20 करोड़ तक पहुंचा दिया और अंत में 20 करोड़ 50 लाख रुपए की भारी भरकम कीमत पर हैदराबाद ने उन्हें अपना बनाया। इसी के साथ इन्होंने इतिहास के सबसे बड़े बड़े खिलाड़ी युवराज सिंह से लेकर Cameron Green, Sam Curran, Mahendra Singh Dhoni से लेकर रोहित कोहली तक को पीछे छोड़ दिया है और दुनिया के सबसे बड़ी लीग के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए हैं। इसके बाद तो पूरी दुनिया में हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि ये खिलाड़ी अकेले 20 करोड़ रुपए से भी अधिक की कीमत आईपीएल 2024 में खेलने के लिए ले रहा है। यहां तक कि दुनिया भर के दिग्गज तो होश ही उड़ गए। जी हां दोस्तों, सबसे पहले तो युवराज सिंह ने कहा कि मैंने तो पहले ही कहा था कि हमारे जमाने में तो रकम कुछ भी नहीं थी, अभी तो आने वाले समय में इतना पैसा इन खिलाड़ियों को मिलेगा जो कभी किसी ने सोचा भी नहीं होगा। और यही हो रहा है। 20 करोड़ रुपए केवल एक खिलाड़ी को देना, इतने में हैदराबाद 4 से 5 खिलाड़ी बेहतर खिलाड़ी खरीद सकती थी, लेकिन उनकी सोच कुछ और ही थी। मैं हैरान हूं कि Cummins को इतनी बड़ी रकम मिल गई। तो वहीं एबी डिविलियर्स का मानना है कि मैंने सोचा था 17 या 18 करोड़ रुपए किसी को मिलेंगे, लेकिन 20 करोड़ रुपए से ज्यादा कीमत Cummins को मिली है। इस बात को पचा पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, लेकिन यही होता है जब आपके पास पैसे होते हैं तो आप किसी भी खिलाड़ी पर खर्च कर देते हैं। हो सकता है कि सभी को यह बात बुरी लगे, लेकिन Cummins 20 करोड़ के हकदार नहीं थे। लेकिन दोस्तों, उनके देश के महान कप्तान रिकी पॉन्टिंग का कहना है कि वेल डन Cummins, यह साल आपका है। पहले अपने देश को वर्ल्ड कप दिलाया और अब आईपीएल के सबसे महंगे खिलाड़ी बने। निश्चित तौर पर आप इसके हकदार थे। हैदराबाद ने आपको अपनी टीम में शामिल कर बिल्कुल सही किया, आपको बहुत बहुत बधाई। तो वहीं शोएब अख्तर का कहना है, माशाअल्लाह मुझे तो भरोसा ही नहीं हो रहा है कि इतने पैसे भी होते हैं। पैसों में आईपीएल अंधा हो गया है और दिखाई नहीं देता कि किस खिलाड़ी की असली कीमत क्या है। 20 करोड़ में ऑस्ट्रेलिया के कप्तान को खरीदना अपने पैरों पर ही कुल्हाड़ी मारने जैसा था।
हैदराबाद ने बहुत बड़ी गलती की है, मुझे नहीं लगता कि इसका उन्हें कोई भी फायदा मिलेगा। फिर भी Cummins को मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने इतना पैसा कमाया। यहां तक कि महेंद्र सिंह धोनी का मानना है यह थोड़ा शॉकिंग था कि Cummins को 20 करोड़ रुपए मिले हैं, लेकिन उन्होंने वर्ल्ड कप जीता है। ऐसे में फ्रेंचाइजियों ने उन पर भरोसा जताया, सभी के पास पैसे थे तो उन्होंने Cummins को दे दिए, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हमने पहले भी देखा है कि कई ऐसे खिलाड़ी बड़ी बड़ी कीमतों पर बिके हैं जो उसके हकदार नहीं थे। बहुत बहुत बधाई हो Cummins, उम्मीद है कि आप अपनी कीमत के मुताबिक प्रदर्शन कर पाएंगे। तो वहीं दोस्तों अंत में काव्या मरन का कहना है कि Cummins वर्ल्ड कप विनिंग कप्तान है, हम उन्हें अपने खेमे में शामिल करना चाहते थे, इसलिए हमने उन्हें इतनी बड़ी रकम दे दी, उसमें हमें बिल्कुल भी बुरा नहीं लग रहा है। हमें लगता है कि वो हमें इससे भी बेहतर रिजल्ट लाकर देंगे। Welcome Cummins, हम आपको पाकर बहुत खुश हैं। तो दोस्तों सच में हर कोई हैरान है। तो वहीं काव्या मरन खुश हैं और Cummins को उन्होंने अपना बनाया। लेकिन अब आपको क्या लगता है कि Cummins को इतनी बड़ी कीमत मिलनी चाहिए थी? आप इस पर क्या सोचते हैं, हमें नीचे comment करके जरूर बताएं।
220 करोड़ 50 लाख में बिकते ही आईपीएल के इतिहास में सबसे महंगे प्लेयर बनते ही काव्या मरन से लेकर हैदराबाद की टीम और भारत देश के लिए कुछ ऐसा कह गए ना pat Cummins कि सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। आखिरकार कैसे सबसे महंगे प्लेयर बन गए pat Cummins और उसके बाद अपने बयान में क्या बोले, उनके खास बयान का वीडियो आपको दिखाने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी का क्या मानना है, pat Cummins, धोनी और रोहित शर्मा में सबसे बेहतर खिलाड़ी और कप्तान कौन बनेगा आईपीएल का, नीचे comment करके जरूर बताइएगा। दोस्तों कहते हैं कि आईपीएल दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेट लीग है, इसका कोई मुकाबला नहीं। लेकिन आज कई सालों बाद इसका असली प्रमाण सामने आया है, क्योंकि इसमें लगी है दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेट में खिलाड़ी को खरीदने की बोली। अब तक तो आपने महेंद्र सिंह धोनी, युवराज सिंह, रोहित शर्मा और विराट कोहली को 16, 17, यहां तक कि 18-18 करोड़ में बिकते हुए देखा और इतनी ईयरली फीस चार्ज करते हुए भी देखा है। लेकिन अब इन सब को पछाड़ने वाला एक ऐसा कप्तान आ चुका है जिसके नाम केवल आईसीसी ट्रॉफीज होती हैं। आपने सही पहचान लिया, हम बात कर रहे हैं डब्ल्यूटीसी के विनर, हम बात कर रहे हैं 50 ओवर वाले वर्ल्ड कप के विनर pat Cummins की। दोस्तों pat Cummins एक खिलाड़ी नहीं, अपने आप में एक टीम है और जब एक टीम दूसरी टीम के साथ मिलती है ना, तो दोनों जीत ना पाए ऐसा हो नहीं सकता। pat Cummins एक विनर मेकर खिलाड़ी हैं जो जानते हैं कि किस तरीके से टीम को बनाना है ट्रॉफीज जीतने के लिए। और पिछले कुछ सालों में इनकी आईपीएल के प्रदर्शन पर ना कोई सवाल तक नहीं उठा सकता और कप्तानी पर तो कतई भी नहीं। शायद हो सके कि ये T20 world cup भी हमें जीतते हुए नजर आए और इसी बात को मद्देनजर रखते हुए ipl auction में ये जैसे ही उतरे, इनके नाम की पुकार लगी ना, तो करोड़ों रुपए ऐसे लगने लगे कि मानो कोई ऐसा खिलाड़ी आ गया हो जिस पर हर कोई दाव लगाना चाहता है। और वाकई में pat Cummins ने काम भी तो ऐसे किए हैं, इसलिए दोस्तों रकम तो मिलनी ही थी।
लेकिन अंत में चली SRH और RCB की इस लड़ाई को जीता SRH की मालकिन काव्य मरन ने, जिन्होंने 20 करोड़ 50 लाख रुपए लगाकर इस दिग्गज को अपने नाम कर लिया है। दोस्तों, आपको बता दें कि ये अब तक की लगाई गई सबसे बड़ी बोली है आईपीएल के इतिहास में। इन्होंने धोनी, युवराज, रोहित तक को पछाड़ दिया है, इनफैक्ट कोहली को भी। लेकिन pat Cummins ने SRH जैसी टीम के कप्तान बनने के बावजूद भी ना कुछ ऐसा कह दिया उनके लिए कि सुनकर शायद काव्या मरन तो बहुत खुश होगी। दोस्तों, आपको बता दें, सबसे महंगे खिलाड़ी बनते ही pat Cummins ने अपने बयान में कहा, ये मेरे लिए वाकई में किसी सपने से कम नहीं है। एक दिन के अंदर इतनी धनराशि कमा पाऊंगा कभी सोचा नहीं था। लेकिन सच बात तो यह है कि इस एक दिन को हासिल करने के लिए कई सालों की मेहनत लगी है, जिसको मुझे लगता है कि आईपीएल में अच्छे से परखा भी गया है और उसे उस बात की बख्शीश भी मिली। चाहे SRH की टीम हो या फिर RCB की टीम या कोई भी टीम क्यों ना होती, मुझे जो कोई भी चुनता मैं बस हमेशा उस टीम के लिए बेहतर से बेहतर करता। और अब क्योंकि मुझे सनराइजर्स हैदराबाद ने चुना है तो सबसे पहले इस टीम के ओनर काव्य मरन को दिल से धन्यवाद करना चाहूंगा। ये वाकई में एक बहुत बड़ी रकम है मेरे करियर में मेरे लिए। लेकिन इस रकम से भी ज्यादा मैं ये कहना चाहूंगा कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम अब आप तैयार हो जाइए आईपीएल की ट्रॉफी को उठाने के लिए, क्योंकि जब मैं आपकी टीम के साथ कदम रखूंगा ना मैदान में तो कोई माइकलाल हमें हरा नहीं पाएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस बार सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को मैं जिताकर रहूंगा। दोस्तों, ये वो खिलाड़ी बोल रहा है जिसने वर्ल्ड कप जिताया है, तो मानना तो पड़ेगा ही इनकी बातों को। लेकिन आप सभी का क्या मानना है, क्या pat Cummins वाकई में सनराइजर्स हैदराबाद में जाकर खुश रहेंगे या नहीं, या इन्हें किसी और टीम का कप्तान बनना चाहिए था, या इन्हें जरूरत से ज्यादा ही पैसे मिल गए? अपनी राय नीचे comment में बताइएगा।
दिसंबर को दुबई में होने वाली और अब से कुछ ही समय बाद शुरू होने वाली है आईपीएल 2024 की नीलामी से पहले आईपीएल 2024 काफी सुर्खियों में आ गया है, जहां पर मुंबई इंडियंस की टीम ने क्रिकेट के मैदान के बाहर सनसनी मचा दी है। दरअसल नीलामी के पहले रिटेन प्लेयर्स की सूची के दौरान उन्होंने गुजरात की टीम के कप्तान हार्दिक पांड्या को अपनी मुंबई इंडियंस की टीम में ट्रेड के जरिए शामिल किया और नीलामी के चंद दिनों पहले आईपीएल इतिहास के सबसे खतरनाक कप्तान रोहित शर्मा को मुंबई इंडियंस की टीम में कप्तानी से हटा दिया गया और हार्दिक पांड्या को कप्तान बनाया गया। तो अब इसके बाद पूरे क्रिकेट जगत में बवाल मचा हुआ था। ऐसे में अब नीलामी के शुरू होने से पहले मुंबई की टीम के पूर्व कप्तान रोहित शर्मा की एंट्री रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की टीम के अंदर हो रही है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार पता चला है कि रोहित शर्मा को बेंगलुरु में शामिल करने के लिए विराट कोहली बातचीत कर रहे हैं। विराट कोहली का आग्रह करने के कारण अब रोहित शर्मा बेंगलुरु की टीम में शामिल होते हुए दिखाई देने वाले हैं, जो बेंगलुरु की टीम की तरफ से खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। क्योंकि रोहित शर्मा को शामिल करने के लिए बेंगलुरु की टीम किसी भी हद तक जा सकती है, क्योंकि बेंगलुरु की टीम के पास भारतीय खिलाड़ियों का जमावड़ा काफी कम है। ऐसे में अगर रोहित शर्मा टीम में आ जाएंगे तो विराट कोहली के साथ मिलकर बेंगलुरु को पहला खिताब दिलाने का प्रयास करेंगे। हालांकि रोहित के साथ अब सूर्य कुमार यादव भी बेंगलुरु में आने की खबर सामने आई है। दरअसल रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की टीम ने रोहित शर्मा से बातचीत की और साथ में सूर्य कुमार यादव से भी बातचीत की है। इस दौरान सूर्य कुमार यादव को भी मुंबई की टीम का साथ छोड़ने की खबर सामने आई है, क्योंकि खुद सूर्य कुमार यादव मुंबई के खिलाड़ी होने के बावजूद नहीं चाहते थे कि हार्दिक पांड्या को रोहित शर्मा की जगह पर कप्तान बना दिया जाए। ऐसे में जिस दिन रोहित शर्मा को कप्तानी से हटाया गया और हार्दिक पांड्या को कप्तान बनाया गया तो उन्होंने इंस्टाग्राम स्टोरी पर टूटा हुआ दिल लगाया, जिसका सीधा संकेत था कि वह रोहित शर्मा की कप्तानी में खेलने से काफी खुश थे।
और हार्दिक पांड्या को कप्तानी मिलने से काफी ज्यादा निराश। ऐसे में अब सूत्रों के अनुसार पता चला है कि रोहित शर्मा मुंबई की टीम के साथ छोड़कर बेंगलुरु की टीम में शामिल हो सकते हैं और इनके पीछे सूर्य कुमार यादव भी शामिल हो जाएंगे। ऐसे में अगर रोहित शर्मा की एंट्री बेंगलुरु की टीम में होती है तो रोहित शर्मा बेंगलुरु की टीम की तरफ से विराट कोहली के साथ ओपन कर सकते हैं। वहीं सूर्य कुमार यादव मध्यक्रम में बेहतर प्रदर्शन करते हुए बड़ा स्कोर आसानी से बना सकते हैं। तो ऐसे में इन दोनों के शामिल होने से बेंगलुरु की टीम काफी ज्यादा मजबूत हो जाएगी और आईपीएल की पहली ट्रॉफी को अपने नाम करते हुए दिखाई दे सकती है। हालांकि अभी यह खबर कंफर्म नहीं हुई है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, रोहित शर्मा के बाद सूर्य कुमार यादव आरसीबी की तरफ से खेलते हुए दिखाई देंगे या नहीं? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें।
दोस्तों, रोहित शर्मा को कप्तानी पद से हटाकर मुंबई इंडियंस ने अब अपनी ही कब्र खोद ली है, जहां चौतरफा मुंबई इंडियंस और हार्दिक का विरोध हो रहा है। फैंस सड़कों पर उतरकर मुंबई इंडियंस के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं, तो वहीं कुछ फैंस तो अब मुंबई इंडियंस के जर्सी और टी शर्ट को आग तक लगा दी है। तो आखिरकार कैसे मुंबई फैंस ने कर दिया है अब अपनी टीम का बायकॉट, कैसे सोशल मीडिया से लेकर बीच सड़क पर मुंबई इंडियंस की हर तरफ बेइज्जती हो रही है। मुंबई के फैंस का पूरा विरोध प्रदर्शन सभी वायरल वीडियो और तस्वीरों में भी हम आपको दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि रोहित और सूर्य और हार्दिक में किस आईपीएल 2024 में मुंबई का कप्तान होना चाहिए था? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों, रोहित शर्मा की जगह हार्दिक पांड्या का मुंबई इंडियंस का कप्तान बनना फैंस को रास नहीं आ रहा है। अब मुंबई इंडियंस के चाहने वालों ने टीम के खिलाफ अलग अलग तरह से अपना विरोध दर्ज करना शुरू कर दिया। मुंबई की टीम ने अचानक से हार्दिक पांड्या को आईपीएल 2024 के लिए कप्तान बना दिया है।